nagpur सेंट्रल जेल में एक कुख्यात अपराधी के ड्रग्स और मोबाइल बैटरी ले जाने के मामले के बाद nagpur सेंट्रल जेल में nagpur पुलिस ने आज सुबह सबसे बड़ा तलाशी अभियान चलाया, लेकिन वह तलाशी अभियान पुलिस के लिए खोदा पहाड़ निकला चूहा जैसा रहा, क्योंकि 350 पुलिस अधिकारी और कर्मचारियों द्वारा कई घंटों तक चलाए गए इस तलाशी अभियान में पुलिस के हाथ सिर्फ 5 ग्राम गांजा ही लगा है। लेकिन अब ऐसा सवाल निर्माण हो रहा है कि जेल में अपराधियों का नेटवर्क पुलिस से बेहतर तो नहीं है। कुख्यात अपराधी सूरज कावड़े सोमवार को अदालत में सुनवाई के बाद सेंट्रल जेल वापस जाते समय वह अपनी केस फाइल में छिपा 51 ग्राम गांजा और 15 मोबाइल बैटरी ले जाने की कोशिश कर रहा था। सेंट्रल जेल की सुरक्षा द्वार पर निरीक्षण के दौरान पकड़ा गया तो सनसनी मच गई। उसके बाद चर्चा शुरू हुई कि जेल में बंद कुख्यात अपराधी मोबाइल फोन का खूब इस्तेमाल कर रहे हैं। सूरज कावड़े ड्रग्स और 15 मोबाइल बैटरी सेंट्रल जेल में किसी पुलिस अधिकारी के लिए लेकर जाने की बात सामने आने से सनसनी फैल गई। इतना ही नहीं, सूरज कावड़े को जेल में ड्रग्स और मोबाइल की बैटरी ले जाने में दो पुलिसकर्मियों ने मदद की थी। पुलिस आयुक्त ने उन्हें निलंबित कर दिया था। इसके बाद खुलासा हुआ कि सेंट्रल जेल में ड्रग्स और मोबाइल इस तरह पहुंच रहे हैं, जिसके बाद आज सुबह nagpur पुलिस ने 350 पुलिस अधिकारी और कर्मचारियों के माध्यम से nagpur सेंट्रल जेल में तलाशी अभियान चलाया। बाइट, जिसमें उन्नत उपकरणों का उपयोग करके दीवारों या फर्श में छिपे मोबाइल और अन्य आपत्तिजनक वस्तुओं को खोजने की कोशिश की, लेकिन इन तमाम कोशिशों के बाद भी पुलिस के हाथ 5 ग्राम गांजा ही लगा है, जिससे यह सवाल खड़ा हो गया है और इसलिए चर्चा है कि जेलों में अपराधियों का नेटवर्क पुलिस से भी बड़ा है।
हमारे क्राइम ब्रांच और जोन टू की संयुक्त टीम अंदाजन साढ़े तीन सौ पुलिस अधिकारी और कर्मचारी, बीडीडीएस की टीम जिनके पास NLJD non linear junction detector, deep search metal detectors और इतर सोई साधन सामग्री के साथ हमारी टीम अर्ली मॉर्निंग छः बजे ये मुहिम जेल में सर्च मुहिम शुरू हुई थी और करीब करीब सवा दस तक ये मुहिम चली है। इसमें पूरे जो पुरुष के बैरक्स थे उसको बहुत बारकाई बारीक से झड़ती ली गई है और इंसिडेंटली सिर्फ एक, एक आरोपी के पास पाँच ग्राम गांजा की एक छोटी क्वांटिटी मिली है, बाकी कुछ आपत्तिजनक या कॉन्ट्राबैंड्स अभी तक नहीं मिली है। लेकिन जो मोबाइल फ़ोन्स जेल के अंदर ऑपरेट होने की हमारी इन्वेस्टिगेशन में जो बात सामने आई है उसके तहत वो मोबाइल फ़ोन्स और इतर कॉन्ट्राबैंड्स रिकवर करने की प्रयत्न शुरू है। एडिशनल डीजी प्रिजन्स पूना से उन्होंने एक विजिलेंस की टीम भी यहाँ पे भेजी है और उनके साथ।